Hello everyone, welcome again in learn with dhritiman. बच्चों, हमने किया था Class-8 का चैप्टर नंबर 3 पार्ट 1 और हम हम कर रहे हैं इस पार्ट सेकंड। तो इसमें टोटल 60 क्वेश्चन हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन थर्टी फर्स्ट है, फीडर किसे कहा जाता है? फीडर किसे कहा जाता है? तो फीडर किसे कहा जाता है? किसी मुख्य नहर का हिस्सा जहां पानी का उपयोग नहीं किया जाता। किसी मुख्य नहर का वो हिस्सा जहां पानी का उपयोग नहीं किया जाता वो क्या कहलाता है? फीडर कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबल परियोजना किन राज्यों का संयुक्त प्रयास है? चंबल परियोजना किन राज्यों का संयुक्त प्रयास है? तो किन राज्यों का है? राजस्थान और मध्य प्रदेश जो राज्य सरकारें हैं उनका ये संयुक्त परियोजना है चंबल परियोजना। राजस्थान व मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना चंबल परियोजना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबल परियोजना के तहत कौन से बांध बनाए गए हैं? चंबल परियोजना के तहत कौन से बांध बनाए गए हैं? देखिए ये जो, जो परियोजना है ये क्या है? राजस्थान और मध्य प्रदेश दोनों के जल विद्युत और सिंचाई में सहायक है, ठीक है, और इस वजह से ये इंपॉर्टेंस रखती है। और ये जो बांध हैं उनके नाम आपको याद होने चाहिए। तो कौन-कौन से बांध हैं? गांधी सागर बांध मंदसौर मध्य प्रदेश में बनाया हुआ है। दूसरा है राणा सागर बांध चित्तौड़गढ़ में है। तीसरा आपका है जवाहर सागर बांध जो कोटा में स्थित है। और चौथा है आपका कोटा बैराज बांध, कोटा बैराज बांध जो कोटा में ही स्थित है, ठीक है। तो गांधी सागर बांध, राणा सागर बांध, जवाहर सागर बांध, कोटा बैराज बांध, ये चार बांध हैं जो चंबल परियोजना के तहत बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माही बजाज सागर परियोजना किन राज्यों का संयुक्त प्रयास है? माही बजाज सागर परियोजना किन राज्यों का संयुक्त प्रयास है? तो किन राजस्थान व गुजरात, ये दो राज्य हैं जो माही बजाज सागर परियोजना में संयुक्त प्रयास इन राज्यों ने किया है, ठीक है। राजस्थान व गुजरात की संयुक्त परियोजना है ये माही बजाज सागर परियोजना, जो माही नदी पर निर्मित है। जो कहाँ पर निर्मित है? माही नदी पर निर्मित है। और ये सिंचाई, पेयजल व जल विद्युत के लिए इस परियोजना का निर्माण किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बीसलपुर परियोजना किस स्थान पर निर्मित है? बीसलपुर परियोजना किस स्थान पर निर्मित है? बीसलपुर परियोजना जो है बीसलपुर गांव में है और इसी वजह से इसका नाम बीसलपुर परियोजना है। बीसलपुर गांव टोडा राय सिंह नगर में जिला टोंक राजस्थान के निकट स्थित है। बीसलपुर गांव जो है टोडा राय सिंह नगर जिला टोंक राजस्थान के निकट स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। बीसलपुर परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? बीसलपुर परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो बीसलपुर बांध जो है जयपुर, अजमेर और टोंक में पेयजल की जो परेशानी है उसको समाप्त करने के लिए इस परियोजना का निर्माण किया गया था। बीसलपुर परियोजना का मुख्य उद्देश्य जयपुर, अजमेर व टोंक में पेयजल व्यवस्था करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरदार सरोवर परियोजना किन राज्यों का संयुक्त प्रयास है? सरदार सरोवर परियोजना किन राज्यों का संयुक्त प्रयास है? किन राज्यों का संयुक्त प्रयास है? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें चार चार राज्य इस परियोजना में संयुक्त प्रयासरत हैं। कौन कौन से? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है सरदार सरोवर परियोजना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? देखिए सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी में गुजरात में स्थित है। ये गुजरात में नर्मदा नदी जो है, नर्मदा नदी, उस पर ये सरदार सरोवर परियोजना स्थित है। चलिए, राजस्थान के दक्षिण पश्चिम में एक नहर बनाकर लाए गए जल को बाड़मेर तथा जालौर जिलों में सिंचाई व पेयजल की व्यवस्था इस सरदार सरोवर परियोजना से की गई है। इस चीज का आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जवाई परियोजना, सोम अम्बा कमला परियोजना, जाखम परियोजना और मानसी वाकल परियोजना किन जिलों में स्थित है? जवाई परियोजना, सोम अम्बा कमला परियोजना, जाखम परियोजना और मानसी वाकल परियोजना किन जिलों में स्थित है? तो देखिए जो क्रमशः पाली यानी जवाई परियोजना कहाँ पे स्थित है? पाली में स्थित है। सोम अम्बा कमला जो है वो डूंगरपुर में स्थित परियोजना है। जाखम परियोजना प्रतापगढ़ की है और मानसी वाकल कहाँ की है? उदयपुर जिले में स्थित है। देखिए जवाई परियोजना जवाई नदी पे है। सोमअम्बा कमला जो नदी है वो सोमअम्बा कमला जो परियोजना है वो उसके नाम से ही दिखाई दे रहा है, सोम नदी पर स्थित है। और जाखम परियोजना जाखम नदी पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
राजस्थान की पहली नहर किसे कहा जाता है? राजस्थान की पहली नहर किसे कहा जाता है? तो राजस्थान की जो पहली नहर है वो क्या है, कौन सी है? गंग नहर जो है उसको राजस्थान की पहली नहर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गंग नहर का निर्माण किस व्यक्ति से संबंधित है? गंग नहर का निर्माण किस व्यक्ति से संबंधित है? तो गंग नहर का निर्माण जो है बीकानेर महाराज गंगा सिंह जी जो थे, बीकानेर महाराज गंगा सिंह जी ने 1927 ईस्वी में फिरोजपुर पंजाब के निकट बांध निर्मित करवाया था, जहां से ये गंग नहर का निर्माण किया गया है। बीकानेर महाराज गंगा सिंह, जिनके नाम से ये गंग नहर है, 1927 ईस्वी में फिरोजपुर जो कि पंजाब में स्थित है वहां पे बांध निर्मित करवाया था, जहां से इस गंग नहर का निर्माण किया गया है। तो कौन है? महाराज गंगा सिंह इससे संबंधित व्यक्ति हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गंग नहर का निर्माण किस नदी पर किया गया है? गंग नहर का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो जो गंग नहर है वो सतलज सतलज नदी पर स्थित है। गंग नहर जो है सतलज नदी पर स्थित है और वर्तमान में श्री गंगानगर में सिंचाई हेतु इसका उपयोग किया जाता है। वर्तमान में जो गंगा नहर है उसका श्री गंगानगर की सिंचाई हेतु उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी नहर परियोजना का सुझाव किसने दिया था? इंदिरा गांधी नहर परियोजना का सुझाव किसने दिया था? तो इंदिरा गांधी नहर का परियोजना का जो सुझाव है वो बीकानेर के महाराज कंवर सेन थे, तात्कालिक महाराज, उन्होंने उन्होंने 1948 ईस्वी में इंदिरा गांधी नहर परियोजना का सुझाव दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरिके बैराज बांध किस नदी पर और निर्माण कब प्रारंभ हुआ? हरिके बैराज बांध किस नदी पर स्थित है और निर्माण कब प्रारंभ हुआ था? तो इसका आंसर है उन्नीस सौ बावन ईस्वी में तो ये प्रारंभ हुआ था और सतलज एवं व्यास नदी के संगम पर ये हरिके बैराज बांध निर्मित है। याद रखिए ये एक नदी नहीं है, सतलज और व्यास दोनों नदियों के जो संगम स्थल है वहां पर हरिके बैराज बांध का निर्माण उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी नहर परियोजना में मुख्य नहर की लंबाई कितनी है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना में मुख्य नहर की लंबाई कितनी है? तो कितनी है? छह सौ उनचास किलोमीटर, 649 किलोमीटर है। और जो इसमें वितरिकाएं हैं, वितरिकाएं क्या होती हैं? नहर से जो छोटी छोटी और छोटी नहरें जो निकाली जाती हैं, जो पानी का वितरण का कार्य करती हैं सिंचाई के लिए, उनकी लंबाई 8000 किलोमीटर है। जो इंदिरा गांधी नहर से जो वितरिकाएं निकाली गई हैं वो 8000 किलोमीटर लंबी लगभग हैं और सिंचित क्षेत्र करीबन 19 लाख हेक्टेयर जो भूमि है वो इससे सिंचित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरिके बैराज से हनुमानगढ़ के मसीतावली तक, हरिके बैराज से हनुमानगढ़ के मसीतावली तक निर्मित फीडर नहर की लंबाई कितनी है? कितनी है? 204 किलोमीटर है। कितनी? 204 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्तमान में नहर का अंतिम बिंदु कहाँ तक है? वर्तमान में नहर का अंतिम बिंदु कहाँ तक है? देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट है और इसका आपको बार-बार याद भी रखना चाहिए। गडरा रोड बाड़मेर तक। कहाँ तक? गडरा रोड। देखिए इस मैप में भी दिखाई दे रहा है, ये जो गडरा रोड है बाड़मेर तक, यहाँ तक ये गंगा ओ सॉरी इंदिरा गांधी नहर जो स्थित है। और ये देखिए यहाँ से बहते हुए यहाँ ये जो है व्यास और सतलज नदी का जो संगम स्थल है, हरिके बैराज बांध जहाँ बनाया गया है, यहाँ से निकलते हुए ये होते हुए इस तरीके से राजस्थान में एंटर होती है और जैसलमेर होते हुए बाड़मेर जाते हैं, यहाँ गडरा रोड पर ये समाप्त हो चुकी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी नहर के पूर्वी भाग में ढलान न होने के कारण किस प्रकार की नहरें बनाई गई हैं? इंदिरा गांधी नहर के पूर्वी भाग में ढलान न होने के कारण किस प्रकार की नहरें बनाई गई हैं? तो देखिए जब ढलान नहीं होती है तो उत्थापक नहरें, उत्थापक मतलब लिफ्ट जो नहरें होती हैं उनका निर्माण यहाँ पर करवाया गया है। उत्थापक नहरें या लिफ्ट जो नहरें हैं उनका निर्माण यहाँ पर करवाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस नहर प्रणाली को मरुगंगा भी कहा जाता है? किस नहर प्रणाली को मरुगंगा भी कहा जाता है? तो देखिए मरु का अर्थ होता है मरुस्थल, मरुस्थल से लिया जाता है। तो मरुस्थल की गंगा कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर प्रणाली जो है वो मरुगंगा कहा जाता है इसे। चलिए नेक्स्ट देखिए, एशिया की सबसे बड़ी नहर प्रणाली कौन सी है? एशिया की सबसे बड़ी नहर प्रणाली कौन सी है? तो वो भी इंदिरा गांधी नहर प्रणाली ही जो है एशिया की सबसे बड़ी नहर प्रणाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पश्चिमी यमुना नहर से निर्मित, पश्चिमी यमुना नहर से निर्मित भरतपुर नहर का उपयोग राजस्थान के किस जिले में सिंचाई हेतु किया जाता है? पश्चिमी यमुना नहर से निर्मित भरतपुर नहर, कौन सी नहर? भरतपुर जो नहर है, भरतपुर नहर जो है उसका उपयोग राजस्थान के किस जिले में सिंचाई हेतु किया जाता है? तो देखिए इसके नाम से ही निश्चित हो रहा है कि कौन सी है, भरतपुर जो जिला है वहां पर इसे सिंचाई कार्य किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जयसमंद झील किसके द्वारा व किस नदी पर निर्मित करवाई गई है? जयसमंद जो झील है वो किसके द्वारा और किस नदी पर निर्मित करवाई गई है? तो महाराणा जयसिंह ने सोलह सौ सत्तासी से सोलह सौ ईस्वी में, सोलह सौ सत्तासी से सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी तक इसका कार्य करवाया था महाराणा जयसिंह ने और इसको गोमती नदी पर निर्मित करवाया था। कहाँ पर? गोमती नदी पर इसका निर्माण करवाया गया है महाराणा जयसिंह के द्वारा। और कब करवाया गया है? सोलह सौ सत्तासी, सिक्सटीन एटी सेवन से सिक्सटीन नाइन्टी वन तक। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की झील कौन सी है? देखिए विश्व की, विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की झील कौन सी है? तो कौन सी है वो? जयसमंद जो झील है, जयसमंद झील जो है वो विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की झील है। विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की झील कौन सी है? जयसमंद झील। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फतेह सागर झील किसके द्वारा और किस नदी पर निर्मित करवाई गई? फतेह सागर झील किसके द्वारा और किस नदी पर निर्मित करवाई गई? तो देखिए इसके नाम में ही महाराणा फतेह सिंह जी का नाम छुपा हुआ है। तो फतेह सिंह जी जो महाराणा थे उनके द्वारा इस झील का निर्माण करवाया गया था और आहड़ नदी पर इसका निर्माण करवाया गया था। उद्देश्य क्या था? उद्देश्य बहुत नॉर्मल सा था। वर्षा ऋतु का जो एक्स्ट्रा जो जल था, जो बहुत ज्यादा आ जाता था, उसको चिकलवास नहर का निर्माण करवाया और उसके द्वारा फतेह सागर तक पहुंचाया। ये काम इसका था। क्या था? वर्षा ऋतु का जो ज्यादा पानी जो आ जाता था उसको चिकलवास नहर के द्वारा फतेह सागर में जो पहुंचाना था, इस कारण से फतेह सागर झील का निर्माण करवाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फतेह सागर झील कहाँ स्थित है? फतेह सागर झील कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है? उदयपुर के पश्चिमोत्तर में 6 किलोमीटर दूरी पर चिकलवास गांव के निकट। देखिए चिकलवास गांव से चिकलवास नहर के द्वारा कहाँ किसका पानी पहुंचाया जा रहा था? किसका पानी पहुंचाया जा रहा था? फतेह सागर झील का। फतेह सागर झील का जो पानी था वो फतेह सागर झील का पानी फतेह सागर में किसके द्वारा पहुंचाया जा रहा था? चिकलवास नहर के द्वारा। और ये कहाँ स्थित है? चिकलवास गांव में ही निकट स्थित है फतेह सागर झील। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उदयपुर बेसिन में निर्मित मुख्य जलाशय कौन से हैं? उदयपुर बेसिन में निर्मित मुख्य जलाशय कौन से हैं? तो कौन से हैं? गोवर्धन सागर, दूध तलाई, पिछोला झील, अमरकुंड, कुमारिया तालाब, रंग सागर, स्वरूप सागर और फतेह सागर। कौन कौन से? दोबारा मैं रिपीट करता हूं, गोवर्धन सागर, दूध तलाई, पिछोला झील, अमरकुंड, कुमारिया तालाब, रंग सागर, स्वरूप सागर और फतेह सागर आदि जो मुख्य जलाशय हैं जो उदयपुर बेसिन में निर्मित कराए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस शासक द्वारा कृत्रिम रूप से जल को मोड़कर स्थायित्व प्रदान किया गया था? किस शासक द्वारा कृत्रिम रूप से जल को मोड़कर स्थायित्व प्रदान किया गया था? तो कौन थे वो? वो महाराणा राज सिंह प्रथम द्वारा ऐसा कार्य किया गया था। महाराणा राज सिंह प्रथम द्वारा ये कार्य किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मेवाड़ का तीर्थ स्थल उभेश्वर क्षेत्र में वर्षा ऋतु में बहने वाली नदी को किस नदी में मिला दिया? मेवाड़ का तीर्थ स्थल उभेश्वर क्षेत्र में वर्षा ऋतु में जो बहने वाली नदी थी उसको किस नदी में मिला दिया गया? किस नदी में? मोरवानी नदी। मोरवानी नदी में इस पानी को मिलाने के लिए जो वर्षा ऋतु की जो बहने वाली नदी थी उसको मोरवानी नदी में मिला दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मेवाड़ का तीर्थ स्थल उभेश्वर क्षेत्र के अतिरिक्त जल को किन सागरों तक पहुंचाया जाता है? मेवाड़ का जो तीर्थ स्थल उभेश्वर क्षेत्र था उसका अतिरिक्त जल को किन सागरों तक पहुंचाया जाता है? तो इसका आंसर क्या है? जन सागर व फतेह सागर। जन सागर और फतेह सागर तक ये सारे पानी को पहुंचाया जाता है। ठीक है, और ये जो था इसका निर्माण कब करवाया गया था? जो 1670 से 1685 ईस्वी के मध्य इसका निर्माण कराया गया था, इसका काम कराया गया था। इसके आगे हम एक देखते हैं छोटा सा मैप, जो आपको उदयपुर शहर के जो झील का जो मैप है वो आपको दिखा देगा। फतेह सागर झील कहाँ है? देखिए ये रही पिछोला सागर, पिछोला जो झील है वो यहाँ पर है। मोरवानी नदी जिसकी हम अभी बात कर रहे थे, ठीक है, जो उबेश्वर जो क्षेत्र है वहाँ की जो एक्स्ट्रा पानी है उसको ले जाने का काम कौन करता है? ये फतेह सागर झील से ये मोरवानी नदी लेके जा रही है। ठीक है, तो इस तरीके का ये मैप है और ये विश्व में अपने आप में एक बहुत सर्वोच्च एक जल संरक्षण का एक उदाहरण भी है। तो इसी के साथ आपका होता है चैप्टर समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।